इलस्ट्रेशन नमबर फूर पढ़ते हैं इसमें लिखा है फॉलॉइंग इस पे आप को बता जाता है एक स्टार लगा लेते हैं इंपॉर्टन कॉस्टिन भी है तो फॉलॉइंग नोट्स पर्टेंड तू दा बैलन शीट ऑफ प्रीद लिमिटेड एजएट 31 मार्च दो हजार बाइस ठीक है तो एक कंपनी है उसकी आपको बैलन शीट के कुछ नोट्स दे रखे हैं तो एक बार इस पे नजर मार लो अच्छे से मैं भी साथ साथ देख ल इनके पास 15,000 तो प्रिफरेंस शेर्स हैं 10 रुपए एच के और 1,50,000 इकुडी शेर्स हैं 10 रुपए एच के तो ये इनकी authorized capital है 16,50,000 ठीक है लेकिन इन्होंने पब्लिक को कितने इशू कर रखे हैं वो देखो ब नीचे इशूट या subscribe capital तो पंदरा मैंसे प्रिफरेंस शेर्स सिर्फ 12,000 ही पब्लिक को इशू कर रखे हैं ओके जी तो इनसे तो मुझे ज़्यादा मतलब नहीं है लेकिन अब अगली line जो देखनी है वो आपको अपने आँखों को फाड़ फाड़ के देखनी है कि company ने कितने equity shares इशू कर रखे ह हैं सिर्फ 1,35,000 shares और off rupee 10 each के बाद जो लिखा है उसके बाद तो आपका दिमाग खुल जाना चाहें है ठीक तो समझ गए भाई होगे नो तो company ने 1,35,000 equity shares ही issue करे हैं पहली बाद तो यह और 8 rupee ही अभी paid up है तो इससे automatically हम समझ गए कि 2 rupee अभी final call के हमें अपने आप करने पढ़ेंगे ठीक है तो यह हो गया पहला part बागी इनके पास कुछ मटके हैं मटको में general reserve इसकी rank 3 है मटको में CRR इसकी rank 1 है मटको में security premium वो भी cash में collected है तो number rank 2 है और P&L account rank 3B कह देते हैं मतलब 3 में भी niche लिगा नहीं तो चार मटके हो गए ठीक है उसके बाद लिखा है on 1 April चलो अच्छी बात है the company has made a final call of rupee to each on 1,35,000 equity share तो उने खुदी बता दिया और आगे ये भी लिख दिया the call money was received by 20 April ओके नहीं मिलते जोती जी नहीं मिलते जनरली तो company ने 2 रुपे की final call करी है 1 April को और 20 April को पैहे मिल गए ये भी लिखा है तो भी okay हो गया thereafter उसके बात the company decided to capitalize its reserve by way of bonus at the rate अब rate ध्यान से बढ़ना सभी नलायक बच्चे one share for every four shares held यानि की हर चार share के बदले में एक share free मिलेगा तो अब बताओ एक लाख 35,000 shares के बदले में कितने free हो गए एक लाख 35,000 equity shares के बदले में कितने मिल गए free 33,750 shares free मिल गए भाईयो बैनो तो भी clear हो गए यहां तग तो बस question कह रहा है show necessary journal entry in the books of the company तो दिमाग में वो चारो entry चल गई आपके दो final call की दो bonus की sanction की और issue की तो चार तो कह रहा है general entry करो लेकिन इसमें जो हमें एक main चीज़ और करनी है वो यह कह रहा है prepare extract of the balance sheet on 30 अपरेल after bonus issue कह रहा है bonus issue के बाद ना फिर यह जो extract है इसमें change हो जाएगा वो change भी बनागर दिखाना है तो बूम बना लेंगे उसमें के चलो ठीक है तो liquid solution 4 कर लेते हैं तो पहले entry आँ कर लेते हैं चार entry है और date भी लिख लेना इस बार हाँ तो सबसे पहले तो एक अपरेल की date लिख लेते हैं क्योंकि एक अपरेल को final call due हुई है तो 1 अपरेल बताओ final call due की एंट्री ठीक है तो देख ले देए equity share final call account debit तो 135,000 shares है और 2 रुप है दो 70 टू equity share capital account दो 70 उसके बाद 20 अपरेल को लिखा था पैहे मिल गए पैसे आ गए हाँ तो लिख ले देए bank account debit to equity share final call account equity share final call account ठीक है तो ये clear होगे सबको बस उसके बाद 20 अपरेली लिख ले था क्योंकि कोई date बता नहीं रखी अब मटके किस order में use करने है सबसे बहले CRR उसके बाद securities premium छीक है तो वो भी लिख लेते हैं उसके बाद general reserve वो भी लिख लेते हैं और सबसे last में PNL account वो भी लिख लेते हैं to bonus to shareholder account to bonus to shareholder account तो bonus to shareholder निकाल लेते हैं आपने निकाल लेते हैं कितने shares दे रहे हो free में ठीक है तो 33,750 shares free में दे रहे हो 10 रुपए इच 33,7500 ठीक है तो यही आ रहे है भी सबका तो कोई भी दिक्कत तो नहीं है यहां तक clear ठीक है अब किस मठके में कितने रुपए हैं वो सवाल में देख लेते हैं CRR में हैं आपके 60,000 है ना rank 1 इसको यूज कर लो बहले CRR में है 60 तो 60,000 CRR यूज हो गया rank 1 उसके बाद security premium में हैं 37,500 तो rank 2 securities premium भी यूज कर लो 37,500 फिर general reserve में आपके पास हैं 1,80,000 तो rank 3 में ये भी यूज कर लो 180 अब जितने और जरूरत पढ़ गए वो PNL से निकाल लो तो देखो कितना balance बच रहे हैं 60,000 तो ये आपने चारो मटके इस्तमाल कर लिए bonus shares issue करने के लिए ठीक है जी तो clear हो गया सबको और उसके बाद last entry भी आप बताओ क्या हो गई bonus to shareholder account debit to equity share capital account to equity share capital account 337,500 तो इसका मतलब आपने 33,750 shares और issue कर दिये free में ठीक है जी तो clear हो गया है अंदर अब इनका effect एक बार सिखाने के लिए क्योंकि मेरे को लगता है मेरा moral फर्ज है तो सिखा देता हूं बागी तो खेर आप खोश्यार को लेकिन फिर भी अब इन एंट्रियों का पहले effect सिखा रहा हूं तो अब आप मत कुछ लिखना या करना तो share final call और share final call तो आप असमें cut जाएगा एक तरह से भई अब जैसे ही आप लिखते हो to equity share capital 2,70,000 तो इसका मतलब है आपकी capital भड़ी या घटी बढ़ गए क्योंकि share capital को credit करने का मतलब है आपकी capital और बढ़ जाती है फिर bank को debit करने का मतलब है कि आपके bank में पैसे क्या हो जाएंगे बढ़ जाएंगे तो okay उसके बाद CRR को debit करने का मतलब है reserve को debit करने का मतलब है कि reserve काम हो जाएगा very good security premium काम हो जाएगा very good general reserve काम हो जाएगा very good और P&L काम हो जाएगा तो यो okay है सबको bonus to shareholder bonus to shareholder cut गया debit credit तो इसका कुछ नहीं ठीक है जी और two equity share capital और लिख लिया तो इसका मतलब आपने 33, 750 shares और issue करें तो इसका मतलब आपकी capital और बढ़ जाएगा तो clear होगे effects तो इन effect ओवो मद्धे नजर रखते हुए हम अपने अब balance sheet की फिगरों में परिवर्तन करेंगे ठीक है जी चालब तो आप मेरे साथ साथी बना लो तो balance sheet extract है यह मतलब basically क्योंकि उसने भी extract ही दिया था after bonus issue तो यह हमारा extract ही है ठीक है तो आप भी सुन्दर सुन्दर बना ले ना मैं भी बना रहा हूँ तो जैसा उसने दिया था बिल्कुल वही चेप लेंगे मतलब order वही चेप लेंगे और फिर जो भी changes होंगे वो कर लेंगे तो सबसे पहले उसने दिया था share capital और इसमें उसने दिया था authorized capital है ना तो वो उसने दिया था सिर्फ एक बद दिखाने के लिए दिखा रहा हूँ आपको 15,000 12% preference share और 1,50,000 equity share है ना तो authorized तो हमें change नहीं करने या करने है बता हूँ नहीं करने वो तो maximum limit है वैसे तो वो ही छोड़ देते हैं तो वो तो as it is चेप लो 15,000 12% preference shares of ruby 10 each देलाग or 1,50,000 equity shares of ruby 10 each तो यह तो आप as it is ऐसे ही छोड़ दो फिर उसके बाद दे रखा था उसने issued capital issued and subscribed तो वो ही लिख लेते हैं as it is issued and subscribed capital तो वो देख लेते हैं वो कितना दे रखा था पहले तो देखो preference shares तो थे बारह हजार बही दिख्या आपको issued and subscribe कितने दे preference share 12,000 और equity shares कितने दे 135 of 10 each लिखा था comma 8 paid up लिखा था लेकिन अब तो हमने उन पे 2 call भी मंगवा ली है ना बही बही सबको clear हो रहा point अब तो आपने final call भी मंगवा ली ना उन पर तो अब पहले preference share लिख देदा हूँ तो issued में तो आप लिखलो 12% 12% preference shares of rupees 10 each एक लाग पीस और equity shares 1,35,000 equity shares मताओ आगे क्या लिखे हैं off rupee 10 each महला fully paid up होगे तो आगे कुछ ना लिखे हैं बही सब बच्चे बता दो rupee 8 paid up तो नहीं लिखना सबको clear है बताओ क्यों नहीं लिखना क्योंकि आपने final call मंगवा ली है और अब वो भी fully paid हो गए है तो clear है भई अच्छा अब अगर मैं कहूं कि ये 1,35,000 equity shares जो आपने संख्या लिखे हैं ये गलत है तो बताओ क्यों गलत है क्योंकि आपने bonus shares आपने free में भी तो कुछ shares issue करें कितने shares free में issue करें थे बताओ कितने shares free में issue करें थे आपने 33,750 ये भी तो shares issue करें ना आपने और तो बस इसी बात का ध्यान रखना है तो अब आप इसके अंदर 33,750 shares और भी तो issue करें ना तो उसको जोड़ कर लिखो ये figure और तब तक मैं इसको रब करूँ 168,750 अब मैंडम कह रही है कि ये authorized से जादा हो गया very good point ये तो मुझे सिखाना था कि जैसे ही हमने ये shares issue करें तो अब ये figure authorized से जादा हो गए ये बात सबने notice करी तो वो तो अभी आता हूँ पहले लेकिन पहले सबको 168,750 clear है किसी को भी doubt को नहीं है तो जो इन्होंने observe करा कि सर ये तो authorized share capital से जादा हो गई है और जबकि आपने तो पढ़ा होगा 12 में भी कि ऐसा तो नहीं हो सकता कि authorized shares है खाली 150 और issued हो जाए 168,750 तो ये तो गलत हो जाता है तो अब क्या करें तो अब हमें authorized को जान मूच के change करना पड़ेगा और ये मानना पड़ेगा कि company ने special resolution pass करके articles में amendment करके ये बढ़ा लिया है तो MOA में change हो गया ऐसा हमको खुद मानना पड़ेगा अब आप ऐसी छोड़ दोगे तो गलत हो जाएगा अब ही ICA के solution की दिखाऊंगा ये सब बात है तो अब आप भी authorized को काट कर, block बना कर काटना ताकि आपको पता रहे कि ये हमने मजबूरी में करा ऐसा नहीं कि करना पड़ेगा हर बार मजबूरी में करना पड़ेगा तो authorized shares को अब आपको मजबूरी में बढ़ाना पड़ेगा तो 168,750 shares कर दो of 10 each, तो value भी change हो जाएगी अब तो वहां पर तो उसको भी काट लो block बना कर 16,87,500 तो ये मुझे आपको सिखाना था इसलिए मैंने पहले नहीं लिखा नहीं तो पहले लिखते था तो फिर आपको पता नहीं चलता कि क्यों करा लेकिन अब समझ आगे कि क्यों करा क्योंकि issued जो है वो share जादा हो गए और ऐसा हो नहीं सकता लॉक आओ लंगान हो जाएगा तो हमें authorized में भी फिर change खुद करना पड़े तो ये इसमें मतलब खुबसूरत point था तो लिख लो value 16,87,500 बस अब total तो फैर करी लो authorized का total तो कितना आएगा 18,37,500 और issued का 18,07,500 ठीक है तो बही clear हो गया सबको तो number of share समझ के कैसे आए तो हमें bracket में ये show करना पड़ता है क्योंकि accounting standard 1 ये कहता है कि आपको न डिस्क्लोजर देना पड़ेगा अपने user को तो वो bracket में लिख लो कि out of above 33,750 equity shares were issued by way of bonus were issued by way of bonus तो ये हमें अलग से दिखाना पड़ता है bracket के अंदर ताकि user को समझ आ जाए कि अच्छा company ने इतने share total जो issue कर रखे हैं उसमें से इतने share free में दे रखे हैं तो ये user को दिखाने के लिए mandatory requirement है तो clear हो गए भाईयो बैनो देख लो बच्चे से तो issued share बढ़ गए थे तो इसी लिए authorized shares को भी हमने बढ़ा दिया ओके चल तो ये तो हो गया मेरा main काम अब उसके बाद तो बस reserve and surplus दे रखे थे उसने चार दे रखे थे general reserve, CRR, security premium और PNL तो आओ तो ये तो बहुत ही छोटा सा format है तो reserve and surplus heading दाल ले दे हैं और इसमें उसने दे रखे थे सबसे पहला securities premium चलो तो आप बताओ 37,500 पहले से given था अब कितना हो जाएगा क्यों निल, क्योंकि सब use कर लिया इसी तरह फिर दूसरा capital redemption reserve दे रखा था 60,000 अब कितना हो जाएगा निल, क्योंकि ये भी सब use कर लिया उसके बाद दे रखा था general reserve एक लाख असी ये कितना हो जाएगा निल, ये भी सब use कर लिया और फिर आपको दे रखा था PNL account तीन लाख ये कितना हो जाएगा दो चालिस, क्योंकि आपने PNL कितना use कर आसे लिए बस, तो ये तो एक simple बात बन दे लिए तो उन्होंने इतना ही दे रखा था बास extract, तो हमें इतना ही extract बनाना था क्योंकि इतना ही दे रखा था उन्होंने बाकी cash wash कुछ और दे नहीं रखा तो इससे हम बच लगे निल दिखाना पड़ेगा निल हमको दिखाना चाहिए ताकि हम ये बताएं कि examiner की देखो ये use हो गए ठीक है तो clear हो गए तब को बोलो हाँ या ना चाहिए तो बाकी बर किताब वालों का भी दिखा देता हूं ताकि आपको एक मिनान हो जाए तो ये रही entries share final call to share capital फिर bank to share final call ये रहा मठके का utilization और ये रहा bonus share issue करना बागी extract of balance sheet देख लो भाईयो भेनो authorized share capital में कितना कर दिया इनोंने भी 168, 750 और लिखा भी अभी पढ़वाँगा भी refer working note भी पढ़वाँगा बागी issued shares तो as it is आ गए और वो देखो user को दिखाने के लिए mandatory note भी आ गया बागी reserve and surplus में premium nil, crr nil, general reserve nil और pnl दो जाए तो clear हो गया बागी note पढ़ लो किताब वालों का अचा नहीं पता नहीं कहां दे रखा है note अचा ये रहा हां तो note ये ही दे रखा है कि भई authorized share capital should be increased और detail तो खेर आपको पता ही चल गई तो मैंने समझ गए ना कि authorized share capital आपको बढ़ानी पड़ेगी क्योंकि आपके issued share जादा हो रहे थे ठीक है जी तो next है बहुत ही छोटा सा illustration 5 एक company offers new shares of रुपी 100 each at 25% premium तो एक company जो है वो अपने नए shares 100 रुपए की जिसकी face value है 25% premium पर issue कर रही है और लिखा है two existing shareholders अपने existing shareholders को कर रही है issue on, on के बाद पढ़ ले न one for four basis इसका मतलब है कि हर चार के बदले में एक मिलेगा one for four का समझ गए basis का मतलब हर चार के बदले में एक मिलेगा फिर लिखा है come right market price is 150 मतलब market price rights issue आने से पहले का दे रखा है तो पहले कितना market price दे रखा है 150 है ना come right price calculate value of right कह रहा value of right निकालो और what should be the x right market price और कह रहा है x right market price निकालो तो ये तो आप से कर बा सकते हैं तो एक बार करो चलो अपने honor का प्रदर्शन दिखाओ चार मिनट तो बताओ फिर x right market price आ गया सबका ठीक है 145 आ रहा होगा ठीक है और value of right फिर 5 चारो सही है तो वैसे इतफाक से वोई figures हो गई almost से वैसी जो example में भी थी ठीक है तो clear होगे है तो simple चारो तो अब चलते हैं कुछ easy easy question पर दिमाग को शांत करने के लिए जैसे पहले है true false तो number one में पूछ रहे earning per share gets increased after bonus issue तो यह याद है आपको क्योंकि bonus shares issue करने से हमारे number of share बढ़ जाते हैं number of shares increase हो जाते हैं और जब number of share increase हो जाएंगे तो earning per share कम हो जाएगा decrease हो जाएगा तो यह लिखा दामने वैसे effect of bonus share में ठीक है false second है issued share capital including issue of right shares and bonus shares may be more than authorized capital कह रहे है issued share capital जो है वो जादा हो सकती है authorized capital से तो बताओ तो हमें false लिखना पड़े है क्योंकि authorized capital कभी भी और मतलब issued capital कभी भी authorized capital से जादा नहीं हो सकती never मतलब हो सकने का मतलब यह नहीं कि calculation में हो गई जैसे अभी हमारे question में हो गई थी लेकिन फिर हमने authorized को change कर दिया हां तो authorized capital से बढ़ा कभी भी कोई भी capital नहीं हो सकता never तो मतलब इसको भी आप false ही लिखना कि भी नहीं हो सकता issued capital कभी भी जादा नहीं हो सकती authorized capital से उसके आद third में पूछ रहा है right issue of shares result in decrease in market value of share in comparison to the market price before right shares मतलब कि right issue आने के बाद बाजार के दाम कम हो जाते हैं share के हाँ तो आपने exampleों में भी और question में भी देखा था कम हो जाते हैं क्योंकि ये right issue का effect भी है कि right issue आने से market value कम हो जाते है उसके बाद fourth right shares are normally offered at a price more than the come right value of share causing dilution in its value post right issue और क्यों false है कम right से less price पर होते हैं वह सस्ते में देते हैं अगर कम right value से भी जादा भी देंगे तो फिर तो right share का concept ही नहीं बना तो clear होगे point आपकुछ M.C.U. में तुक्के मारने आपको assets are transferred from the company to shareholder यह तो जूट है the bonus issue result in decrease in reserve तो यही सच है कि bonus issue करने से हमारे reserve काम हो जाते है तो उसके बाद third which of the following statement is true इसमें भी आपको बताना है क्या सच है A. Convertible debenture holders will get bonus share तो यह तो यहीं गलत हो गया bonus share में भी issued to convertible debenture holders यह भी हैं गलत हो गया तो यह तो पढ़ने थे हैं आगे at the time of conversion of such debenture into share ओ अच्छा अच्छा सही है भई सही है मैंने चीता बना करा sorry हाँ मैंने आगे ही नहीं पढ़ा at the time of conversion of such debentures into shares हाँ सही है यह अभी हम redemption of debenture chapter पढ़ेंगे आगे तो उसमें वैसे बात आईगी तो मैं आपको थोड़ा सा बता जाता हूँ कि जब debentures convert होते हैं न shares के अंदर हाँ तब हम bonus shares convertible debentures को issue कर सकते हैं तो यह पढ़ेंगे हम तो मतलब जो a point था सही दे रखा है कि हम convertible debentures को issue कर सकते हैं bonus shares तो यह हमारे आगे के chapter में आएगा तो आप इसको सही कर लेना मतलब दोनों बातों को सही कर लेना उनका नाम ही है ने convertible debentures holders तो convertible debentures holders को हम यह मानते हैं कि यह कभी ना कभी क्या बनेंगे shares बनेंगे लेकि यहाँ पर भी आगया point तो यहाँ पर भी आपको बता दिया तो जो convertible debentures होते हैं they are as good as क्या shares only क्योंकि यह कभी ना कभी किसमे convert होंगे shares में तो इनको bonus share मतलब मिल जाता है तो सही कर लेते हैं C मतलब दोनों बाते सच हो गए अच्छा उसके बाद जी 4th bonus issue is also known as तो यह मैं आपको बता दो इसको हम script issue भी कहते हैं script का मतलब share ही होता है एक तरह से और capitalization issue भी कहते हैं capitalization का मतलब इसले क्योंकि हम अपने reserve को capitalize कर रहे हैं मतलब reserve को capital में convert कर रहे हैं तो यह आप mark कर ले ना यह आप लिख भी सकते हो तो bonus issue जो होता है उसका नाम या उसको हम script issue भी कह सकते हैं script मतलब share हो गया तो share issue या capitalization issue भी कह सकते हैं capitalization का मतलब होता है reserve को capital में convert करना तो दोन बाते कह सकते हैं उसके बाद जी नमबर पाँच बोनस इशू इस नॉट मेड अन्लेस कहरा बोनस इशू कब तक नहीं होगा जब तक पार्टली पेट शेर्स फुली ना बन जाएं ये भी और AOA में पावर्स होनी चाहें तो बोनस शेर्स देने के लिए दोनों ही बाते होने चाहें तो पाटली पेट शेर्स फुली पेट भी होने चाहें और आर्टिकल्स में पावर्स भी होने चाहें उसके बाद नमबर शिक्स बोनस इशू Has the following effect कहरा है बोनस इशू का आपको बताना है क्या effect होगा B. Effective earning per share, book value and other values per share, stand increased. तो ये तो गलत ही हो गया. C. Market generally take action as an unfavorable act. ये भी गलत है क्योंकि favorable act लिखा दाम में. तो मलब ए ओप्शन ही सही है, कि bonus shares issue होने से market price रहे, वो adjust हो जाता है, change हो जाता है. उसके बाद 7th मैं पूछ रहे, ABC Company Limited resolve to issue bonus shares, ठीक है. Which of the following is not a prerequisite for issuance of bonus share? मलब किस चीज़ की जरूरत नहीं है, कह रहा है, AOA में authorized होना चाहिए है, इसकी जरूरत तो है. timely payment of statutory dues of P.F. or gratuity, इसकी भी जरूरत है, ये भी लिखवायत है न, conditional है, कि भाई कोई default ना हो. और C. sufficient balance in bank account of the company, तो इसकी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि bonus issue तो वैसे भी bank से थोड़ी ना देना है, वो तो free में देना है, हमको तो इसकी कोई जरूरत नहीं है, तो ये कोई prerequisite नहीं है. तो समझ गे question, उसकी बाद 8th, in case of further issue of shares, कह रहा है कि अगर हम और shares issue करेंगे, the right to renounce the shares in favor of a third party, फिर आगे कह रहा है, a. must include a right exercisable by the person concerned to renounce the shares, b. should include a right exercisable by the person concerned to renounce the shares, c. is deemed to include a right exercisable by the person concerned to renounce the share, subject to the provision under the articles of the company. बस बच्चा तु कमार रहा है तो देखो पहले में लिखा है must include दूसरे में लिखा है should include तीसरे में लिखा है deemed to include तो वैसे थोड़ा सापको बताएता हूँ आपको ये तो याद ही होगा अगर कि जो right होता है अधिकार उसको हम renounce कर सकते हैं याद आगया है renounce का मतलब क्या बताएता transfer कर सकते हैं मतलब किसी को हम बेच सकते हैं दे सकते हैं तुम ले लो मुझे निचे हैं तो right to renounce the share in favor of a third party अब इसका जो सही law की language है वो वैसे C ही है लेकिन मैं आपको C पढ़के समझायता हूँ is deemed to include a right exercisable by the person concerned to renounce the shares मतलब ये कि जिसके पास rights होते हैं कानून ये मान के चलता है मतलब deemed to be included कानून मान के चलता है कि तुमारे पास ये अधिकार है कि तुम इसको renounce कर सकते हो तो कानून क्या करता है deemed, deemed का मतलब होता है अपने आप assume कर लेता है तो जिस भी आदमी के पास right होता है तो कानून हमेशा ये मान के चलता है कि तुमारे पास इसको renounce करने के rights हैं हाँ, subject to अगर articles में मान लो कुछ और powers लिख रखी हैं तो अलग की बात है तो अगर मान लो मैंने articles में लिख दिया कि आप renounce नहीं कर सकते तो फिर नहीं कर पाओ लेकिन otherwise law क्या मान के चलता है कि जिसके पास right है उसके पास renounce करने का भी अधिकार है, ऐसा law deemed मान के चलता है, तो ये deemed to include जो है मतलब law की language है तो clear होगे point तो आप इसको mark कर लेना answer तो C options है ये, बाकि A भी गलत है, भी भी गलत है वो law की language में, वैसे भी नहीं है चलो जी, उसके बाद ninth तो आपको जल्दी से calculator पर बताना है या वैसे निकालना है एक company's shares face value is 10 ठीक है book value is 20 right issue price is 30 and market price is 40 तो चार-चार values दे दी बच्चा confused हो गया तो face value 10 है, book value 20 है, right issue 30 है और market price 40 है while recording the issue of right share the security premium will be credited with तो लगाएं, मलत दिमाग ऐसे भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं तो entry ऐसी time pass के लिए कर रहा हूँ bank में कौन सा value लिखते हैं right issue price है न हमेशा कि कंपनी तो right issue price पर पैसा लेगी share capital में कौन सी value लिखते हैं face value यो तो मरते दम तो याद रखना है तो क्या बच गया premium 20 तो बाकी book value से हमें कोई मतलब नहीं पागल बनाने के लिए दे रहा है market price से भी कोई मतलब नहीं पागल बनाने के लिए दे रहा है 20 रुपए face value book value का मतलब हम CA inter में वैसे जादा सीखते हैं लेगिन इसका मतलब यह होते है कि फिलाल company की जो net worth है उस हिसाब से क्या value उसको book value के लिए यह मतलब होते हैं ना तो net worth अभी हमारे foundation में नहीं है अच्छा 10th A B क्या है C D तो आपको बताना है कि क्या सही है तो A में लिख है right shares enable existing shareholders to maintain their proportional holding in the company बताव क्या यह बात सही है हाँ यह हमने लिखी थी B right shares issue does not cause dilution in the market value of share right issue से कह रहा है market value में कोई भी कमी नहीं आएगी तो यह गलत कह रहा है क्योंकि right issue आने से तो market price कम होता है तो A तो सही कह रहा है B गलत कह रहा है A सही B गलत तो A सही B गलत किसमें दे रखा है C में A सही और B गलत तो बच्चा पता चलो option इंग गलत करके आ रहा है जंदी में तो भी okay A सही B गलत उसके बाद है 11th 11th में कह रहा है X right price can be calculated by the formula formula याद करना है आपको गताओ क्या दा formula X right price निकालने का कम right value of existing share plus right share issue proceeds whole divided by existing number of share plus number of right shares B में कह रहा है कम right value of existing share plus right issue proceed अच्चा तो इसमें इनोंने B में multiply दे दिया तो ये यहाँ गलत हो गया और यहाँ पर minus दे रहा है ये यहाँ गलत हो गया तो A ही है वैसे यही formula है X right price का निकालने का ठीक है तो clear हो गया अच्छा तो ये भी हो गया है मज़ेदार question अब चलते हैं एक बड़े question की तरफ अग्रसर करते हैं practical question number two करवा जाते हैं आपको आपको तो ये भी मतलब आपको एक variety मिल जाएगी कि और क्या आएगा या कैसा आता है तो इसमें लिखा है the following notes pertain to bright limited balance sheet as at 31 March ठीक है तो अब देखो पहले notes एक बार अच्छे से go through कर लो authorized capital दे रखी है आपको ठीक है 20 करोण shares ठीक है of the siege तो बच्चा करें सिर्फ 20,000 रुपए कैसे हो गई है रुबी इन लैक से ठीक है फिर issued shares में लिखे है 10 करोड shares issue करें सिर्फ 10 करोड of 10 each ठीक है बाकी 2 करोड preference shares भी issue कर दी है ठीक है और फिर लिखा है called up and paid up ये आँखे फाड़ फाड़ के देख ले न कि 10 करोड equity share of 10 each कॉमा रुपी 8 called up तो इसका मतलब क्या 2 रुपए final call आपको अपने आप करनी बड़े ठीक है बागी cumulative preference share तो fully paid बढ़ उससे तो मुझे कोई मतलब ही अब आओ मत के कौन कौन से हैं आपके बास CRR rank 1 security premium वो भी cash में collected rank 2 general reserve rank 3 और P&L 3B कह देते हैं अच्छा on 2nd April 2022 the company made a final call on equity share of रुपी 2 तो 2 April को company ने final call तो कर ली 2 रुपे की और entire money was received in the month of April और सारा पैसा अपरेल के महीने में मिल गया ठीक है on 1 June the company decide to issue equity share बस आगे पढ़ लो जी bonus shares at rate of 2 shares for every 5 shares held तो हर 5 share के बदले में 2 share मुफ्त मिलेंगे ठीक है ऐसे याद रखना हर 5 के बदले में 2 free मिलेंगे तो company के पास हैं 10 करोड equity shares तो बताओ कितने होगे free 10 करोड और हर 5 के बदले में 2 free मिलेंगे तो कितना होगे free 4 करोड तो इसका मतलब company ने 4 करोड shares free में दे दिये bonus shares तो भई okay है सबको clear है चार ठीक है तो पहले एक second तो 4 करोड shares free में issue कर दिये यह आपको ध्यान रखना है ठीक है बस फिर उसके बाद लिखा है past the journal entries तो इसमें तो आप champoo कर लोगे अपने आप बोलो हाँ बताओ कितने entries करोगे 2 तो final call की और 2 bonus की तो 4 entry करने है ठीक है अलसो फिर कह रहा है उसके बाद prepare notes on share capital and reserve relevant to the balance sheet immediately after the issue of bonus share कैर उसके बाद जो यह notes है यह मुझे हमें बना कर revise वाले बना कर दिखाना तो अपने होनर का प्रदर्शन आपको दिखाना है उसके लिए आपको 12 से 15 मिनिट का time मिलेगा सुन्दर सुन्दर करना है सारा काम with narration एक भी cutting नहीं एक भी overwriting नहीं line ए सीधी चलो तो कर ले दें discuss तो देखो सबसे पहले आपने उबर heading दाली journal entries in the books of bride limited तो लिखो minus one तो उसके बाद आपने format बनाया जर्नल गा लिखो minus one जिन्होंने नहीं बनाया उसके बाद date के साथ पहली journal entry equity share final call to equity share capital वो तो कर ली होगी उसके दो zero number है फिर narration करी minus one जिन्होंने नहीं करी अच्छा बाकी rupees आप lakh में भी लिख सकते हो मतलब इनकी तरह किताब बालों की तरह और अगर आप में बहुत dumb हो तो सारे zero लगा के भी कर सकते हो तो आपकी choice से जैसे करना है ठीक है तो मतलब आपको कितने zero लगाने बढ़ेंगे फिर यह बहुत सारे कितने है एक लाख में कितने zero होते है पांच तो बस तो पांच zero लगा भी सकते हो आगे पूरी पूरी figure लिखने के लिए नहीं तो rupees लाक्स लिखके जैसे किताब में कर रख है वैसे भी कर सकते हो तो पहली दो इंट्रीज तो आपकी हो गए फाइनल कॉल की बट सही है अमांट ठीक है बाकी यह चेक कर लो फिर bonus issue करा तो CRR पूरा यूज हो गया security premium पूरा यूज हो गया और general reserve में ही बात खतम हो गई है तो PNL को use करने की ज़रूरत नहीं पड़ी हो यह सबका सही है ठीक है bonus to shareholder और bonus to shareholder to equity share capital ठीक है तो यह सही है अब notes जो बनाएब उसमें पहले आप ही बताओ authorized share कितने लिखे 20 करोड ठीक है तो इस बार आपको authorized share 20 करोड बढ़ाने की जुरत नहीं पड़ी होगी क्योंकि already limit के अंदर है और issued share या subscribed and fully paid up 14 करोड equity share of 10 each 14 करोड हो गए थे 10 करोड तो पहले ही थे 4 करोड bonus वाले तो 14 करोड और note नहीं दिखाने के एक number minus लिख लो यह note आपने नहीं दिखाया होगा user नराज हो गए minus one user की नराज़गी हाँ इसके कटेगा यूजर कहा रहा है कि मुझे क्यों नहीं बताया कि आपने free में shares दी है तो user नराज हो जाएगा user फिर चठी लिखेगा ICI को ICI आपके number काटेगा तो यह note हो जरूरी लिखना है बाकि preference share तो same ही होगे वो तो दो गरूर होगे ठीक है अब reserve and surplus में बताओ क्या आया CRR nil security premium nil general reserve 525 बच गया होगा और PNL same 273 तो समझ आया